आज हम बनाने वाले धाबा स्टाइल मिक्सवेश पराठा जो भी सब्जियों वच्चे नहीं खाते वही सब्जियों से हम आज मिक्सवेश पराठा बनाएंगे चलिए इसकी विद्धी शुरू करते हैं उसके लिए मैंने एक कप गियू का आटा लिया है उसी में मैं एक चोथाई कप नमक डाल रही हूं और अभी हम आटा और नमक को मिलाना शुरू करेंगे एसे एक बार अच्छे से चला लीजे आटा और नमक को और अभी हम आधा कप के आसपास पानी डालेंगे मैंने पहले साथी टेबल स्पून डाला है और एक सॉफ्ट हम आटा लगाएंगे एकदम नरम आटा लगाना है हमें रोटी के जैसे कड़क आटा नहीं लगाना है यह देखें मैंने आटा पूरा गूत लिया है आटा बहुत सॉफ्ट है इसको मैं थोड़ से तेल डालूँगी और एक बार तेल से उसे रगड लूँगी तेल से जो कोट करें ताकि हमारे आटे पे कड़क वाली पत्रन ना बने और बस इसे हम रेस्ट करने के लिए एटलि अब बारिक कटावा हमारा कैपसी का मिल्च और एक चोटी चमच लसन का पेस्ट आला है और मैं अभी एक चोटी चमच अधरक का भी पेस्ट दालूंगी और अब चलते हैं आगे की प्रोसस के तरफ उसके लिए एक नॉस्टिक पैनलिया मैंने आप नॉर्मल भी ले सकते है और अभी हमने जो भी सबजिया काटके रखी थी वो सारी सबजिया हम उस पैन में डाल देंगे जैसे कोटा कोबी, प्याज, हरे मतार, सभी बारिक काटना है हुए और वो सभी हम पैन में डाल देंगे हम तेल नहीं डाल रहे हैं आप चाहे तो तेल में डाल सकते हो और इस पराठे में मैं आलू का बिल्कुल भी इस्तमाल नहीं करूंगे, आप चाहे तो कर सकते हो और तेल भी नहीं करूंगे, जो कम से कम तेल में हो सके वैसे ही करूंगे, और इसे हम सोते करेंगे, हम आलू इस्तमाल नहीं कर रहें, इसलिए हमें इसे ऐसे पका लेना है, अच्छे कर मैंने कर शाहितना सब्सक्राइब कर दंदो ड्रष फष में जुर्ड़ा कर दाला है यहार यहारिक हाउ-पर पिक दोचेlarda चिली पाउडर जाल रहे हो और आदिशूरी चमद गरम मसारा जाल डाल एक रख चाट मसारा जादा जाल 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 बाएगे तेज पर नहीं कर नहीं हो is लिए टेज पर नहीं पकाना है यह देखिया इसे अच्छे तरीके से में इसे मिला ले रहे हो अच्छे तरीके से मैंने इसे अच्छे से मिला लिया अभी धीमियाज पर इसे मैंने दो मनिट पका लिया और अभी मैं इसे थंडा करने के लिए प्लेट में निकाल दे रही हूँ इस तरीके से पराटा करने से सबजिया मुह में नहीं आती और बच्चे आराम से खा लेते अब यह थंड़ा होने के बाद मैं तीन बड़े चमस इसमें फेटा चीज डाल रहे हूँ आप पनीर भी डाल सकते हूँ या नॉर्मल चीज भी डाल सकते हूँ आपके मर्जी आपको मिला लिया है और सॉफ्ट कर लिया अब इसके में लोई तोड़ूंगी एक कप में अलमुच 6 लोई हमें तोड़नी है इस साइस के आप लोई तोड़िये देखिए थोड़े नॉर्मल रोटी से थोड़ा बड़ा होना चाहिए इसी तरीके से मैं सारी लोई बना लिया अब चलते बनाने के लिए उसी विए में एक सुखा अठा भण ली आया है बалог बेल ने को आसा नहीं हो जाए इसके लिए और cutting it साइड में पतला बीच में मोटा है अब मैं इसमें स्टफिंग को दबाना है और साइड से रोटी को लिफ्ट करना है उठाके उठाके देखे सकी साइड से बीच में तरह साइड से गोल घुमाते हुए मोटा अब तेखे से बल बहुत पतला नहीं बेल नहीं जाएगा इसे पूरा में बेल लिया है जो भी सुखा अटा था एक्स्ट्रा निकाल भी लिया है अब चलते इसे अब मैं साथी में इसमें थोड़ा सा तेल लगा रही हूँ आप तेल बटर घी जो भी आप लगाना चाहते हो लगाएं सकते हो थोड़ा सा मैं इसमें तेल लगा रही हूँ और इसे भी में 30 सेकंड के बाद उल्टा कर दूंगी अब ग्यास पूरी दीमी कर देनी आपको और उपर के साइड में भी थोड़ा सा तेल लगा रही हूँ मैं क्योंकि मैं उपर से बाद में बटर डालूंगी इसले तेल बोट कम डाल रहे हो यह देखिए यह 45 सेकंड बाद वापस हमें इसे पल्टा कर देंगे यह देखिए नीचे से कितना अच्छा से करारा और लाइट गोल्डन ब्राउन के स्पोर्ट्स आया है उस पर आप तेज आज पर करोगे तो जल जाएगा यह देखिए अच्छे से दो आपको कैसे बेलना है यह देखिए और एक लोई ली मैंने उसमें थोड़े सा सुख हाट लगाया ताकि आमें बेलने में आसानी हो जाए और देखिए साइड में पतला और बीच में मोटा इस तरीके से आपको एक छोटी पूरी तोड़ा बड़ा साइस का बेल लेना है और इस तरीके से बनाने से ना पराठा बहुत कम फटता है और यह देखिए इसे अच्छा तरीके से हम मिला सुखाट लगा के एक थोड़ा सा मोटा सा पराठा का बेल लेंगे यह देखिए पराठा मेरा बेल के हो चुका है इसे भी में तवे पे डालके पूरा सेक लोंगी जै बेल लगा के दीमी पे पका लोंगे यह देखिए मेरा दूसरा भी पराठा पूरा पक चुका है दोनों से अच्छे से लाइट गोल्डन कलर का हो चुका है अब मैं इसे भी प्लेट में ट्रांसफर कर दूंगी पराठे को मैंने चार हिस्सों में काटा है आप चाहे तो एक सिंपल सा गुंदी के रहता और यह वेजीटेबल मिक्स वेच का जो पराठा है बहुत ही टेस्टी लगता है आप इसे ज़रूर बनाए जो भी बच्चे बत्ता हो भी क्या शिम्मला में गाजरी कुछ भी नहीं खाते हो भी खाएंगा और यह बिना अलू के है तो जो कैलरी करते हैं वह भी आराम से खा सकते हैं और तेल भी इसमें बहुत कम है आप चाहे तो पूरा स्कीब भी कर सकते हो आपको यह रेसिपी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में जरूर बताना थैंक्स फर वाचिंग